नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों को 26 जनवरी को ट्रैक्टर परेड की मिली इजाज़त। केंद्र सरकार के 3 कृषि कानूनों के खिलाफ पिछले 1.5 महीने से आंदोलन कर रहे किसानों को गणतंत्र दिवस के मौके पर ट्रैक्टर मार्च की इजाज़त मिल गई है। किसान नेताओं ने दावा किया कि दिल्ली पुलिस ने प्रदर्शनकारी किसान यूनियनों को 26 जनवरी को राष्ट्रीय राजधानी में ट्रैक्टर परेड निकालने की अनुमति दे दी है। वहीं दिल्ली पुलिस ने बताया कि प्रदर्शनकारी किसान ने 26 जनवरी को प्रस्तावित ट्रैक्टर रैली के रूट के बारे में कुछ भी लिखित नहीं दिया है। किसान प्रतिनिधियों और पुलिस की बैठक के बाद योगेंद्र यादव ने कहा, 26 जनवरी किसान इस देश में पहली बार गणतंत्र दिवस परेड करेगा। झारखंड में अगले 4 से 5 दिनों में पारा बढ़ने की संभावना जताई गई है। इससे ठंड से परेशान लोगों को थोड़ी राहत मिलेगी। मौसम पूर्वानुमान में न्यूनतम तापमान में 6 डिग्री तक बढ़ोतरी की संभावना जताई गई है। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया कि अगले 5 दिनों तक राज्य का मौसम मुख्य रूप से शुष्क रहेगा। इस दौरान आसमान आमतौर पर साफ रहेगा। हालांकि 26 और 27 जनवरी को आंशिक रूप से बादल छाए रहने की संभावना है। बता दें, रांची का न्यूनतम तापमान शनिवार को 8.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि सबसे कम तापमान गिरिडीह में 6.2 डिग्री, कांके 6.8 डिग्री, पाकुड़ 8.8 डिग्री, वहीं चाईबासा 7.6 डिग्री, बोकारो 7.5 और डाल्टनगंज 9.4 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव नितिन मदन हटाए गए। राज्य सरकार ने शुक्रवार को प्रशासनिक फेरबदल करते हुए स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव नितिन मदन कुलकर्णी को दक्षिण छोटा नागपुर प्रमंडल के आयुक्त पद पर पदस्थापित किया है। राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव के के सोन को स्वास्थ्य विभाग के सचिव पद की जिम्मेदारी दी गई है। इसके अलावा श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान रांची के महानिदेशक एल खियागते को राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। कार्मिक विभाग के अवर सचिव अरुण कुमार सिन्हा ने इस बाबत आधिकारिक अधिसूचना जारी की है। गिरिडीह में एक स्कूल ने बेची सरकारी किताबें, सभी जिलों में जांच के आदेश। सरकारी स्कूलों में कक्षा 1 से 8 तक के बच्चों को दी जाने वाली किताबें बाजार में तो नहीं बिक रही, इसकी जांच होगी। साथ ही साथ स्कूलों में नामांकित छात्रों से अधिक किताबें तो नहीं मांगी गई, इसकी भी जांच होगी। बता दें, गिरिडीह के एक स्कूल में बड़ी संख्या में सरकारी किताबें को बिक्री किए जाने का मामला सामने आने के बाद शिक्षा सचिव राहुल शर्मा ने सभी जिलों के उपायुक्तों को यह आदेश दिया है। उन्होंने प्रत्येक जिलों में 5 से 10 स्कूलों की जांच करने को कहा है। मेडिकल छात्रा पूजा भारती मामले में डीआईजी का खुलासा, हत्या नहीं छात्रा ने की आत्महत्या। हजारीबाग मेडिकल कॉलेज की छात्रा पूजा भारती की मौत के मामले में पुलिस ने खुलासा किया है। बता दें, डीआईजी एवी होमकर ने प्रेस वार्ता कर बताया कि अब तक की जांच के आधार पर छात्रा द्वारा आत्महत्या करने की बात सामने आई है।
उन्होंने कहा कि छात्रा के बैग और रूम से मिले कागजातों से प्रतीत होता है कि छात्रा मानसिक अवसाद में थी। हालांकि अभी भी कई बिंदुओं पर जांच चल रही है। पूरी जांच के बाद ही किसी ठोस नतीजे पर पहुंचा जा सकेगा। ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ेगी सुविधाएं, मंत्री आलमगीर। झारखंड सरकार ग्रामीण क्षेत्र में सुविधाओं का विस्तार करेगी। सरकार के गठन के बाद जिस रफ्तार से विकास का काम होना चाहिए था वह नहीं हो सका है। इसकी मुख्य वजह कोविड महामारी रही है। राज्य में अब विकास की रफ्तार बढ़ी है। क्षेत्र में विकास के कई काम किए जा रहे हैं। धीरे धीरे लोगों की सभी आकांक्षाएं पूरी होगी। उक्त बातें ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने शनिवार को ग्रामीण क्षेत्र के दौरे के दौरान पाकुड़ के मनीरामपुर में कही। उन्होंने नवादा में भी कार्यक्रम को संबोधित किया। लालू यादव को दिल्ली लाया गया, एम्स में शुरू हुआ इलाज। रांची में रिम्स के पेइंग वार्ड में भर्ती राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद को बेहतर उपचार के लिए दिल्ली एम्स में भर्ती कराया गया है। बता दें, एम्स के कार्डियोलॉजी विभाग के प्रोफेसर राकेश यादव के नेतृत्व में इनका इलाज शुरू हुआ है। उन्हें कार्डियो न्यूरो सेंटर में दूसरे तल्ला पर रखा गया है और कार्डियक आईसीयू में उनका इलाज चल रहा है। बता दें, 16 बीमारियों से घिरे होने की वजह से सभी विशेषज्ञ वाले वरिष्ठ डॉक्टरों का एक पैनल देर रात तक गठित हो जाएगा। तब तक वे डॉक्टर राकेश यादव की टीम के नेतृत्व में उपचार कराएंगे। राजभवन के समक्ष किसान आंदोलन के लिए करो या मरो का लिया शपथ। झारखंड राज्य किसान संघर्ष समन्वय समिति की ओर से शनिवार को राजभवन के समक्ष किसान विरोधी कानून और मजदूर विरोधी नीतियों के खिलाफ किसान मजदूर पड़ाव कार्यक्रम किया गया। पड़ाव में भारी संख्या में किसान मजदूर उपस्थित थे। इस दौरान किसान विरोधी कानून वापस लो, मजदूर विरोधी नीति रद्द करो आदि नारे लग रहे थे। किसानों मजदूरों ने राजभवन के समक्ष जुट कर देश में चल रहे किसान आंदोलन के साथ एकजुटता प्रदर्शित की। सबसे पहले किसान आंदोलन में 147 शहीद किसानों को श्रद्धांजलि दी गई। झारखंड में 78 नए कोरोना मरीज मिले हैं, जो रांची से 55, बोकारो 1, धनबाद से 5, पूर्वी सिंहभूम 4, हजारीबाग से 1, जामताड़ा से 1, लातेहार से 1, गुमला से 2, पलामू से 1, रामगढ़ से 4, सरायकेला से 2, पश्चिमी सिंहभूम से 1 मरीज मिले हैं। वहीं राज्य में कोरोना से रांची जिले से 1 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या 1061 है। वहीं एक्टिव केस 878 है। भारत में 14,889 नए मरीज मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या 1,53,376 है। वहीं भारत में एक्टिव केस 1,81,527 है। राज्य सरकार की नीयत साफ नहीं, संविदा कर्मियों को दिग्भ्रमित कर रही सरकार, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश ने बिरसा चौक पर आंदोलन कर रहे 14वें वित्त आयोग संविदा कर्मियों एवं जेएसएससी के सामने धरना दे रहे पंचायत सचिव अभ्यर्थियों से मुलाकात किया।
रांची के सभी प्रखंडों में 30 को लगेगा विधिक सेवा कैंप। 30 जनवरी को रांची जिले के सभी प्रखंडों में विधिक सेवा सह सशक्तिकरण कैंप का आयोजन किया जाएगा। बता दें, जिला विधिक सेवा प्राधिकार डालसा झालसा एवं जिला प्रशासन के संयुक्त तत्वाधान में यह आयोजन होगा। शिविर के दौरान समाज के कमजोर वर्गों के कल्याण के लिए संचालित जन कल्याणकारी योजनाओं एवं प्रदत्त अधिकारियों व कानूनी पहलुओं की जानकारी दी जाएगी। इसको लेकर शुक्रवार को उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में समाहरणालय ब्लॉक ए स्थित उपायुक्त सभागार में बैठक हुई। आत्महत्या करने जा रहे 52 लोगों को बचाया गया। आप भी परेशान हैं तो करें फोन। कोरोना वायरस महामारी के कारण बदलते हालात, लॉकडाउन में मानसिक तनाव सबसे बड़ी समस्या बनकर उभरा। बता दें, इस दौरान आत्महत्या के मामले में लगातार वृद्धि हुई और यह अब तक जारी है। हजारों जिंदगियां समय से पहले खत्म हो गई। अकाल मृत्यु को गले लगाने वालों में युवाओं की संख्या सर्वाधिक है। यह स्थिति हैरान करने वाली है। इसकी रोकथाम के लिए अलग अलग स्तर पर प्रयत्न किए जा रहे हैं। बता दें, जिला प्रशासन और सीआईपी के संयुक्त पहल से शुरू की गई आत्महत्या रोकथाम हेल्पलाइन पर विशेषज्ञों द्वारा सहायता उपलब्ध कराई जा रही है। अवसादग्रस्त लोग हेल्पलाइन नंबर 93 34 91 50 53 और 93 34 91 50 46 पर कॉल कर निःशुल्क सेवा ले सकते हैं। रांची के सभी राइस मिलर तेजी से करे धान का उठाव। एसडीओ रांची की अनुमंडल पदाधिकारी सदर समीरा एस ने अपने कार्यालय कक्ष में रांची जिले के सभी प्रखंडों के धान अधिप्राप्ति केंद्रों से राइस मिलरों द्वारा तेजी से धान उठाव नहीं किए जाने के कारण किसानों को हो रही कठिनाइयों के निराकरण के संदर्भ में समीक्षा की। इस बैठक में जिला आपूर्ति पदाधिकारी Ranchi Sabir Ahmad, rice miller association के प्रतिनिधि, राज्य खाद्यान्न निगम कर्मी एवं जिले के सभी राइस मिलर उपस्थित थे। रांची में स्पार्की कंपनी के 10,000 से ज़्यादा नकली जींस बरामद। राजधानी रांची में ब्रांडेड कंपनियां के नकली प्रोडक्ट बनाने का कारोबार तेजी से फैल रहा है। बता दें, पुदांग ओपी क्षेत्र के इलाही नगर में पुलिस की टीम ने छापेमारी कर भारी मात्रा में ब्रांडेड कंपनियों के जींस बरामद किए हैं। रांची के पुदांग ओपी क्षेत्र के इलाही नगर और जाकिर कॉलोनी में पुलिस की टीम ने छापेमारी कर भारी मात्रा में ब्रांडेड कंपनियों के नकली जींस पैंट बरामद किए। गणतंत्र दिवस पर साहिबगंज के 6 शिक्षक होंगे सम्मानित। गणतंत्र दिवस समारोह के दौरान बेहतर कार्य करने के लिए साहिबगंज जिले के 6 शिक्षकों को सम्मानित किया जाएगा। बता दें, इनमें 3 शिक्षक प्राथमिक स्कूल तो 3 शिक्षक हाई स्कूल के हैं। इसके अलावा मैट्रिक व इंटर की परीक्षा में प्रथम 3 स्थान पर आने वाले छात्र छात्राओं को भी पुरस्कृत किया जाएगा।
The Ranchi rifle shooting club, Eklavya shooting club और JSPSS का रहा दबदबा। देवघर में आयोजित 11वीं झारखंड राज्य निशानेबाजी प्रतियोगिता में the Ranchi rifle shooting club, Eklavya shooting club और JSPSS का दबदबा रहा। बता दें, the Ranchi rifle shooting club ने सर्वाधिक पदक प्राप्त किया। वहीं रांची जिला राइफल संघ के नेतृत्व में रांची जिले को कुल 24 गोल्ड, 23 सिल्वर और 29 ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त हुआ। भाजपा नेता घड़ियाल आंसू न बहाए, सारी समस्याओं की जननी रघुवर सरकार, कांग्रेस। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोरनाथ सहदेव और राजेश गुप्ता ने कहा कि आज विभिन्न विभागों में नौकरियों को लेकर जितने भी संगठन व अभ्यर्थी आंदोलनरत हैं, उन सभी के जड़ में पूर्ववर्ती रघुवर दास सरकार की गलत नीतियां रही है। प्रवक्ताओं ने शनिवार को रांची के बिरसा चौक में धरना प्रदर्शन में बैठक 14वें वित्त आयोग कर्मचारी संघ के प्रतिनिधियों से मुलाकात कर पलटवार करते हुए कहा कि युवाओं की यह दयनीय हालात कर देने वाले भाजपा नेता आज उनकी मुश्किलों पर राजनीतिक रोटी सेकने का प्रयास कर रहे हैं। देवघर से 11 साइबर गिरफ्तार। देवघर साइबर थाना की पुलिस ने मोहनपुर थाना क्षेत्र के बांका व तीरनगर, चितरा थाना क्षेत्र के नरबाद व सरावा थाना क्षेत्र के खैरवा गांव से छापेमारी कर 11 साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस अधीक्षक कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में एसपी अश्विनी कुमार सिन्हा ने बताया कि उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि विभिन्न थाना क्षेत्रों में फिर साइबर अपराधी सक्रिय हो गए हैं। रांची के अशोक विहार एक्सटेंशन में नाला पर बने 27 भवनों पर बुलडोजर चलाया जाएगा। बता दें, नगर निगम के अधिकारियों ने शुक्रवार को नाला का निरीक्षण कर इन 27 भवन के मालिकों को नोटिस जारी कर दिया है। इनसे नगर निगम में हफ्ते भर के अंदर नक्शा जमा करने के लिए कहा गया है। इसके अलावा नगर निगम ने लालपुर में वर्धमान कंपाउंड के नवीन मित्रा लेन में निर्माणाधीन एक इमारत को सील कर दिया है। झारखंड में टीकाकरण में ओवरऑल उपलब्धियों में पलामू जिला अव्वल। राज्य के टीकाकरण अभियान में 24,091 का लक्ष्य था, जिसमें 14,794 की उपलब्धियां हासिल हो चुकी है। बता दें, ओवरऑल उपलब्धियों में पलामू जिला अव्वल है। पलामू जिला में 76% टीकाकरण हुआ। वहीं गिरिडीह में 71, Hazaribag 67, Chatra 65, Gumla 65, Simdega 65, Ramgarh 64, Deoghar 63, Garhwa 63, Koderma 59, Seraikela 59, Dumka 59, Godda 59, Latehar 58% टीकाकरण हुआ है। वहीं 50% से कम उपलब्धियां होने वाले में सिर्फ दो जिला पाकुड़ व साहिबगंज शामिल हैं। धन्यवाद।